हेलो लर्नर्स, कैसे हैं आप सभी? I hope you all are doing great. आज हम लोग आरओ एग्जाम के लिए इन्वायरमेंट के सभी सभी महत्वपूर्ण टॉपिक के सभी एमसीक्यू को डिस्कस करेंगे और ये टॉपिक बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होंगे आरओ एग्जाम के लिए, साथ ही आने वाले pcs Exam के लिए भी। पहला क्वेश्चन बात करेंगे इन्वायरमेंट से क्या अभिप्राय है। बात करता है पर्यावरण से क्या अभिप्राय है। तो भूमि, जल, वायु, पौधों एवं पशुओं की प्राकृतिक दुनिया जो इनके चारों ओर अस्तित्व में है वो इन्वायरमेंट है, बिल्कुल करेक्ट है। उन संपूर्ण दशाओं का योग जो व्यक्ति को एक समय बिंदु पर घेरे हुए होती है, दूसरा भी सही है। और इन्वायरमेंट क्या है? भौतिक, जैविकी एवं सांस्कृतिक तत्वों की अंतः क्रियात्मक व्यवस्था जो अंतः संबंधित होते हैं। तो ये तीनों कथन सही है, इन्वायरमेंट से रिलेटेड है। तो इसमें हो जाएगा all of the above, option D, option D is the right option. तो यदि हम बात करें इन्वायरमेंट की, तो इन्वायरमेंट के अंतर्गत आता है स्थलमंडल मतलब कि लिथोस्फीयर, जलमंडल, वायुमंडल या कि एटमॉस्फेयर, और आता है जीवमंडल बायोस्फीयर। स्थलमंडल के अंतर्गत पर्वत, मैदान, रेगिस्तान आदि आते हैं। जलमंडल में झील, नदी, तालाब, सागर आदि आते हैं। और वायुमंडल में आता है क्षोभ मंडल, समताप मंडल। और जीवमंडल में क्या आता है? जीवमंडल यानी कि बायोस्फीयर में आता है पेड़ पौधे तथा जीव और जंतु। नेक्स्ट है, जहाँ जीव रहता है उस सटीक जगह को क्या कहते हैं? मतलब कि जहाँ पे जीव पाए जाते हैं उस जगह को क्या बोलते हैं? तो इसमें हो जाएगा option D none of the above या फिर more than one of the above. वह स्थान जहाँ पे जीव रहता है वो क्या कहलाता है? वो आवास कहलाता है। और आवास उस स्थान को इंगित करते हैं जहाँ पे क्या, जहाँ पे संपूर्ण जैविक समुदाय निवास करता है, वो क्या कहलाता है? वो आवास कहलाता है। और एक आवास में कई निकेत हो सकते हैं, तो इसलिए इसमें एक नहीं होगा, एक से ज़्यादा होगा, तो इसलिए इसमें हो जाएगा ऑप्शन ई। नेक्स्ट है, सामान्यतः पर्यावरण को निम्न प्रकार से वर्गीकृत किया जा सकता है। निम्नलिखित में से कौन सा एक इस वर्गीकरण का अंश नहीं है? परिचालन पर्यावरण, भौतिक पर्यावरण, सांस्कृतिक पर्यावरण या फिर जैविकी पर्यावरण। तो इसका हो जाएगा ऑप्शन ए ऑपरेशनल एनवायरनमेंट। यदि हम बात करें पर्यावरण की, तो पर्यावरण में आता है जैविक पर्यावरण, अजैविक और सांस्कृतिक। अजैविक में कौन कौन आएंगे? इसमें आता है वायुमंडल, जलमंडल और स्थलमंडल। और जैविक में क्या आता है? जैविक में आता है उत्पादक, उपभोक्ता तथा अपघटक। और सांस्कृतिक में सामाजिक, आर्थिक तथा राजनीतिक पर्यावरण शामिल है। पर्यावरण किससे बनता है? तो पर्यावरण जैविक घटकों से बनता है, भू आकृतिक घटकों से तथा अजैविक घटकों से। अभी हम लोगों ने देखा, तो इसलिए इसमें हो जाएगा ऑप्शन डी। निम्न में से किस एक का संबंध पर्यावरणीय सुरक्षा से नहीं है? धरणी विकास करना, वातानुकूलन, एयर कंडीशन करना तथा कागज के थैलों का प्रयोग। ये तीनों पर्यावरण के सुरक्षा से संबंधित है, लेकिन पावर्टी रिडक्शन यानी कि गरीबी को कम करना ये पर्यावरण सुरक्षा से संबंधित नहीं है, इसलिए इसमें हो जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट है, हाल के वर्षों में मानव गतिविधियों के कारण वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड की सांद्रता में बढ़ोतरी हुई है, किंतु उनमें से बहुत सी वायुमंडल के निचले भाग में नहीं रहती है। क्यों नहीं रहती है? क्योंकि वह बाह्य समताप मंडल में पलायन कर जाती है? नहीं, क्योंकि समुद्रों में पादप प्लवक ये प्रकाश संश्लेषण कर लेते हैं। तो इसका हो जाएगा option two, only two is the right option.
नेक्स्ट है, पर्यावरण अपकर्ष से क्या अभिप्राय है? अपकर्ष मतलब कि डिग्रेडेशन की बात कर रहा है। इसमें पर्यावरणीय गुणों का पूर्ण रूप से निम्नीकरण करना शामिल होता है, करेक्ट है। और जो मानवीय क्रियाकलाप हो इनसे विपरीत परिवर्तन लाना ये भी शामिल होता है। पारिस्थितिकी विभिन्नता के परिणाम स्वरूप पारिस्थितिकी असंतुलन, इसके तीनों सही हैं, तो इसलिए इसमें हो जाएगा ऑप्शन डी। ये तीनों ही पर्यावरण डिग्रेडेशन के अंतर्गत आते हैं। नेक्स्ट है, राष्ट्रीय हरित अधिकरण के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा एक सही नहीं है? इसकी स्थापना 2010 में हुई थी, बिल्कुल सही है। यह पर्यावरण संरक्षण और वनों के संरक्षण से संबंधित मामलों के प्रभावी और शीघ्र निपटान में शामिल है, इसका दूसरा भी सही है। तीसरा कहता है कि यह व्यक्तियों और संपत्तियों को हुई हानि के लिए राहत और मुआवजा देने का विचार करता है, तीसरा भी सही है। चौथा कहता है कि यह सिविल प्रक्रिया संहिता 1908 के तहत निर्धारित प्रक्रियाओं से बंधा है, तो इसका डी सही नहीं है, बाकी तीनों सही है, इसलिए इसमें हो जाएगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट है, राष्ट्रीय हरित प्राधिकरण या न्यायाधिकरण अधिनियम 2010 भारतीय संविधान के निम्नलिखित में से कौन सा प्रावधान के अनुरूप अधिनियमित हुआ था? तो यह स्वस्थ पर्यावरण के अधिकार के अनुरूप जो आर्टिकल 21 के अंतर्गत जीवन के अधिकार का अंग माना जाता है, बिल्कुल करेक्ट है। दूसरा कहता है कि आर्टिकल 275(1 के अंतर्गत अनुसूचित जनजातियों के कल्याण के लिए अनुसूचित क्षेत्रों में प्रशासन को स्तर बढ़ाने के लिए प्रावधानित अनुदान के लिए, दूसरा गलत है। तीसरा 243 क्लॉज 1 के अंतर्गत उल्लिखित ग्राम सभा की शक्तियों और कार्यों के अनुरूप के लिए, तो इसका तीसरा नहीं है, इसका ओनली वन मतलब कि option A is the right option. Next है, पर्यावरणीय संरक्षण से संबंधित मामलों का शीघ्र निपटान करवाने के लिए स्थापित राष्ट्रीय हरित प्राधिकरण किसके अंतर्गत स्थापित किया गया था? तो इसकी स्थापना की जाती है 2010 में। तो कौन सी पंचवर्षीय योजना होगी? इसमें होगी eleventh five year planning, option B is the right option. Next है, राष्ट्रीय हरित अधिकरण किस केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड से भिन्न है? तो इसमें हो जाएगा एनजीटी पर्यावरणीय न्याय उपलब्ध कराता है और उच्चतर न्यायालयों में मुकदमों के भार को कम करने में सहायता करता है। और जो सीपीसीबी है ये झरनों और कुओं की सफाई को प्रोत्साहित करता है तथा देश में वायु की गुणवत्ता में सुधार लाने का लक्ष्य रखता है। तो इसका दूसरा सही है, पहला नहीं, इसलिए इसमें हो जाएगा option B only two is the right option. क्यों? क्योंकि जो एनजीटी है ये पर्यावरणीय न्याय से संबंधित है। क्या पर्यावरणीय न्याय से संबंधित, और सीपीसीबी ये देश में वायु की गुणवत्ता में सुधार लाने से संबंधित है। सीपीसीबी क्या है? तो यह केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड है, यह एक वैधानिक निकाय है। इसे सितंबर 1974 में जल प्रदूषण निवारण और नियंत्रण अधिनियम 1974 के तहत स्थापित किया गया था। इसका कार्य क्या है? तो यह जल एवं वायु प्रदूषण की गुणवत्ता संबंधी मामलों में तकनीकी रिपोर्ट उपलब्ध कराना तथा गुणवत्ता में सुधार करना। नेक्स्ट है, भारत में जैविक कृषि के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। जैविक उत्पादन के लिए राष्ट्रीय कार्यक्रम एनपीओपी केंद्रीय ग्रामीण विकास मंत्रालय के मार्गदर्शन एवं निदेशक के अधीन कार्य करता है, बिल्कुल गलत है ये पहला। दूसरा कहता है कि एनपीओपी के क्रियान्वयन के लिए कृषि और खाद्य उत्पाद निर्यात विकास प्राधिकरण मतलब कि एपडा सचिवालय के रूप में कार्य करता है। दूसरा तो बिल्कुल सही है। तीसरा कहता है कि सिक्किम भारत का पहला पूर्वी तरह से जैविक राज्य बन गया है, तो इसका तीसरा भी सही है। टू एंड थ्री सही है, पहला गलत है, तो इसलिए इसमें हो जाएगा ऑप्शन बी। इसमें पहला इसलिए गलत है क्योंकि जो जैविक उत्पादन के लिए राष्ट्रीय कार्यक्रम है ये केंद्रीय ग्रामीण नहीं, केंद्रीय उद्योग एवं वाणिज्य मंत्रालय के मार्गदर्शन एवं निर्देश के अधीन काम करता है, तो इसका पहला गलत है, दूसरा और तीसरा सही है। साथ ही यदि बात करें एपडा की तो इसकी स्थापना कब होती है? ये होती है 1985 में, तो ये भी हम लोग याद रखेंगे। नेक्स्ट है, नीचे दिए गए कथनों पर विचार करें और कूट से सही उत्तर का चयन करना। कथन और उसका कारण दिया है। कथन कहता है कि प्राकृतिक पर्यावरण स्वच्छ होता है, कथन तो बिल्कुल सही है। दूसरा कारण उसका यह है कि मानवीय क्रियाएं ये पर्यावरणीय प्रदूषण का कारण है, तो इसका कारण भी सही है। लेकिन क्या मानवीय क्रियाएं पर्यावरणीय प्रदूषण का कारण है इसलिए प्राकृतिक पर्यावरण स्वच्छ होता है, तो इसका रीजन सही नहीं है, तो इसलिए इसमें हो जाएगा option B, both are correct but explanation are A का नहीं है। नेक्स्ट है United Nation Framework Convention on Climate Change U N F triple C एक अंतर्राष्ट्रीय संधि है जिसका गठन कब किया गया था? तो यदि बात करें U N F triple C की तो इसका गठन किया गया था रियो डे जेनेरियो, जो कि कहाँ पे है? जो कि ब्राज़ील में है, ये भी याद रखेंगे हम लोग। ब्राज़ील साउथ अमेरिका में है। ब्राज़ील में 1992 में संयुक्त राष्ट्र संघ के पर्यावरण और विकास सम्मेलन यानी कि UN Conference on Environment and Development में किया गया था, तो इसका हो जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट है अभीष्ट राष्ट्रीय निर्धारित अंशदान पद को कभी-कभी समाचारों में किस संदर्भ में देखा जाता है? तो ये होगा जलवायु, तो इसमें होगा जलवायु परिवर्तन का सामना करने के लिए विश्व के देशों द्वारा बनाई गई कार्य योजना है ये, तो इसलिए इसमें हो जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट है पर्यावरण संरक्षण अधिनियम 1986 ये भारत सरकार को सशक्त करता है कि कि वह विभिन्न स्रोतों से पर्यावरणीय प्रदूषकों के उत्सर्जन या विसर्जन के मानक निर्धारित करे, तो इसका हो जाएगा only two, option B is the right option. Next है एजेंडा 21 किस क्षेत्र से संबंधित है? तो इसका संबंध है sustainable development, option A is the right option. तो एजेंडा 21 यह संयुक्त राष्ट्र संघ की सतत विकास से संबंधित एक कार्य योजना है जो विश्व के सभी देशों में पर्यावरण संबंधी कार्यों को करने के लिए एक समग्र ढांचा तैयार करती है। नेक्स्ट है पृथ्वी सम्मेलन प्लस फाइव कब आयोजित किया गया था? तो ये किया गया था 1997 में। तो पहला पृथ्वी शिखर सम्मेलन 1992 रियो सम्मेलन इसके पाँच वर्ष बाद होता है पृथ्वी सम्मेलन प्लस फाइव कब? 1997 में। कहाँ पे होता है ये? तो ये होता है न्यूयॉर्क में। इसी सम्मेलन के आयोजन का मुख्य उद्देश्य था टिकाऊ विकास के लिए सतत व्यापक कार्यकारी योजना एजेंडा 21 को लागू करने की दिशा में उठाए गए कदमों का मूल्यांकन करना था।
नेक्स्ट है रियो प्लस ट्वेंटी किसके लिए संक्षिप्त नाम है? तो ये हो जाएगा United Nations Conference on Sustainable Development, मतलब कि धारणीय विकास पर संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन। Option B is the right option. Next है रियो प्लस ट्वेंटी घोषणा पत्र का शीर्षक क्या था? तो ये था द फ्यूचर वी वांट. तो रियो प्लस ट्वेंटी इसका घोषणा पत्र का शीर्षक क्या था? इसका था, थीम थी the future we want. Next है समाचार में कभी कभी दिखने वाला एजेंडा 21 के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। यह धारणीय विकास के लिए एक वैश्विक कार्य योजना है, बिल्कुल सही है। दूसरा कहता है कि 2002 में जोहान्सबर्ग में हुए धारणीय विकास पर विश्व शिखर सम्मेलन में इसकी उत्पत्ति होती है। ये तो अभी गलत हो गया क्योंकि ये इसका हुआ था रियो में, तो इसका हो जाएगा ऑप्शन ए करेक्ट, दूसरा गलत है। तो यदि बात करें हम एजेंडा 21 की, तो इसकी उत्पत्ति कब होती है? 1992 में ब्राजील के रियो डे जेनेरियो में, जब पृथ्वी शिखर सम्मेलन होता है, तो ये याद रखेंगे। नेक्स्ट है निम्नलिखित में से कौन सी एजेंडा 21 की सही परिभाषा है? तो ये अभी हम लोगों ने देखा कि यह 21वीं सदी में विश्व पर्यावरण संरक्षण हेतु एक कार्य योजना है, तो इसका हो जाएगा ऑप्शन सी। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। धारणीय विकास लक्ष्य पहली बार 1972 में एक वैश्विक विचार मंडल थिंक टैंक ने, जिसे क्लब ऑफ रोम कहा जाता है, में प्रस्तावित किया गया था। तो इसका पहला गलत है। दूसरा कहता है कि धारणीय विकास लक्ष्य 2030 तक प्राप्त किए जाने हैं। बात कर रहा है सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स की, तो इन्हें 2030 तक प्राप्त किए जाने हैं, तो इसका दूसरा सही है, पहला गलत है। और यदि आप लोग सस्टेनेबल गोल 17, जितने भी 17 सस्टेनेबल गोल्स हैं उन्हें याद करना चाहते हैं तो इसकी एक सेपरेट वीडियो बना रखी है, बहुत ही शॉर्ट वीडियो है, बहुत ही ट्रिकी वीडियो है, आप लोग चाहे तो जाके देख सकते हैं। तो यदि बात करें हम धारणी की, तो धारणी शब्द का प्रयोग का संबंध है क्लब ऑफ रोम से, और धारणी विकास लक्ष्य ये संयुक्त राष्ट्र की पहल है। नेक्स्ट है समृद्धि की सीमा की अवधारणा का प्रतिपादन किसके द्वारा किया गया था? तो ये किया गया था क्लब ऑफ रोम के द्वारा। Option A is the right option. सतत विकास लक्ष्यों को प्राप्त करना है 2030 तक। नेक्स्ट है वर्ष 1987 में संयुक्त राष्ट्र में पर्यावरण से संबंधित एक प्रतिवेदन की प्रस्तुति के उपरांत धारणीय विकास यानी कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट में चर्चा आरंभ हुई थी। तो यह प्रतिवेदन क्या था? तो ये था आवर कॉमन फ्यूचर, मतलब option B is the right option. Next है कथन दिया है कि सतत विकास मानव समाज के कल्याण के लिए महत्वपूर्ण है, बिल्कुल सही है। इसका कारण यह है कि सतत विकास से अभिप्राय ऐसे विकास से है जो भावी पीढ़ियों की जरूरतें पूरी करने की योग्यता को प्रभावित किए बिना वर्तमान समय की आवश्यकता पूरी करे। तो इसका कारण भी सही, तो इसका कारण भी सही है और कारण कथन की व्याख्या भी कर रहा है, तो इसलिए इसमें हो जाएगा option A, both are correct and R is the explanation of A. Next है धारणीय विकास की संकल्पना किससे संबंधित है? तो ये संबंधित है अंतरपीढ़ी साम्य से, तो इसका हो जाएगा ऑप्शन डी।
नेक्स्ट है, सतत विकास के संबंध में गलत बताना है तो भावी भविष्य की पीढ़ियों की अपनी जरूरतों को पूरा करने की क्षमता से समझौता किए बिना वर्तमान की जरूरतों को पूरा करने वाला विकास है, ये तो सही है। दूसरा कहता है कि आर्थिक विकास से तात्पर्य केवल समय की लंबी अवधि के लिए अर्थव्यवस्था में वस्तुओं के प्रवाह से है, तो इसका बी गलत है, तो इसमें हो जाएगा ऑप्शन बी क्योंकि गलत ही पूछा है। और यदि तीसरे की बात करें तो यह भूमि और निर्माण परियोजनाओं को इस तरह से विकसित करने का अभ्यास है जो पर्यावरण पर उनके प्रभाव को कम करके इन्हें आत्मनिर्भरता के ऊर्जा कुशल मॉडल बनाने की अनुमति देता है। नेक्स्ट है, स्टॉकहोम में प्रथम बार पर्यावरण में संगोष्ठी किस वर्ष प्रस्तावित की गई थी? तो ये की गई थी 1968 में, तो इसलिए इसमें हो जाएगा ऑप्शन ए। स्टॉकहोम में पर्यावरण पर संगोष्ठी 1968 में प्रस्तावित की गई थी और 1968 में संयुक्त राष्ट्र महासभा में उभरते हुए वैज्ञानिक प्रमाणों का उपयोग करते हुए पहली बार जलवायु परिवर्तन पर चर्चा की गई थी और वर्ष 1972 में ही संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम भी शुरू हुआ था। नेक्स्ट है U N F triple C COP twenty six अधिवेशन में भारत द्वारा दी गई प्रतिबद्धता के संदर्भ में क्या सही नहीं है? तो भारत 2030 तक कार्बन उत्सर्जन में एक बिलियन टन की कमी करेगा, बिल्कुल सही है। भारत 2030 तक अपनी ऊर्जा जरूरतों का 60 परसेंट पूर्ति अक्षय ऊर्जा से करेगा, गलत है क्योंकि ये 50 परसेंट करेगा, तो इसका ऑप्शन बी ही गलत है जो कि गलत पूछा था। तीसरा की बात करें तो भारत 2030 तक अपनी गैर जीवाश्म ऊर्जा क्षमता को 500 गीगावाट तक करेगा, तो इसका तीसरा और पहला सही है, ऑप्शन बी गलत है। तो U N F triple C यानी कि कॉप ट्वेंटी सिक्स अधिवेशन में भारत द्वारा व्यक्त की गई पांच प्रतिबद्धताएं कौन कौन सी हैं, बहुत महत्वपूर्ण है ये pcs Exam के लिए। 2030 तक गैर जीवाश्म ईंधन ऊर्जा क्षमता को 500 गीगावाट तक बढ़ाना है। 2030 तक कार्बन उत्सर्जन में 1 बिलियन टन तक की कमी करना है। 2030 तक भारत की ऊर्जा आवश्यकताओं का 50 परसेंट अक्षय ऊर्जा के माध्यम से पूरा करना है तथा 2030 तक भारतीय अर्थव्यवस्था की कार्बन तीव्रता में 45 परसेंट से अधिक की कमी करना है और 2070 तक नेट जीरो यानी कि शुद्ध शून्य उत्सर्जन का लक्ष्य प्राप्त करना है। नेक्स्ट है 2050 के लिए नेट जीरो लक्ष्य के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है? तो इसका अभिप्राय है कि वर्ष 2050 तक उसके उत्सर्जन को शून्य से नीचे लाना है, तो इसका पहला गलत है। दूसरा कहता है कि इसका अभिप्राय ये है कि किसी देश के उत्सर्जन की क्षतिपूर्ति वातावरण से ग्रीन हाउस गैसों का निराकरण और अवशोषण से होगी, इसका दूसरा सही है, पहला गलत है। अंतर्राष्ट्रीय ऊर्जा एजेंसी द्वारा शुद्ध शून्य उत्सर्जन रोड मैप जारी किया गया जिसका नाम है net zero twenty twenty, net zero by twenty twenty. यह विश्व का पहला व्यापक ऊर्जा रोड मैप है और 2050 के लिए नेट जीरो का अभिप्राय क्या है कि किसी देश के उत्सर्जन की क्षतिपूर्ति वातावरण से ग्रीन हाउस गैसों का निराकरण और अवशोषण से होगी।
1962 में प्रकाशित पुस्तक साइलेंट स्प्रिंग, जिससे विश्व के पर्यावरणीय आंदोलन को गति मिली थी, इसके लेखक कौन है? तो ये हो जाएंगे Rachel Carson. Option C is the right option. Next है पोषणीय यानी कि सस्टेनेबल पर्यटन का मुख्य उद्देश्य क्या है? तो इसमें हो जाएगा सांस्कृतिक अखंडता और पारिस्थितिकी प्रक्रियाओं को बनाए रखते हुए पर्यटन और पर्यावरण का प्रबंध करना, इसलिए इसमें हो जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट है पर्यावरण सुरक्षा अधिनियम यानी कि ईपीए को अन्य किस नाम से जाना जाता है? तो ये जाना जाता है अम्ब्रेला लेजिस्लेशन, मतलब कि छाता विधान। भारत सरकार द्वारा पर्यावरण संरक्षण अधिनियम कब पारित किया गया था? तो यह किया गया था 1986 में। नेक्स्ट है कथन दिया है कि जीवमंडल एक खुला विवृत तंत्र का उदाहरण है, बिल्कुल सही है। कारण कहता है कि जीवमंडल में पदार्थ के प्रारंभिक निवेश के बाद पुनः नए पदार्थों का निवेश नहीं हो सकता, परंतु ऊर्जा के निवेश एवं बहिर्गमन पर कोई प्रतिबंध नहीं होता। इसका कारण गलत है, कथन सही है। नेक्स्ट है अधोलिखित में से कौन से जीव से जैवमंडल तक जैविक संगठन का सही क्रम बताना है। जैवमंडल से जैविक संगठन का सही क्रम, तो इसमें सबसे पहले आता है जनसंख्या, समुदाय, पारिस्थितिकी तंत्र तथा भूदृश्य, तो इसका हो जाएगा ऑप्शन सी। निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से कौन मानव जनित जीवों का एक उदाहरण है? मानव के द्वारा क्या फसल उगाई जाती है? तो इसका हो जाएगा क्रॉपलैंड, फसली भूमि। Option D is the right option. Next है कथन दिया है कि एक बायोम एक पारिस्थितिकी तंत्र होता है, बिल्कुल सही है। उसका कारण ये है कि यदि एक प्रदेश के जैव एवं अजैव दोनों तत्व सम्मिलित किए जाते हैं तो इसका कारण भी सही है और कारण कथन की व्याख्या भी कर रहा है। तो बायोम ये पारिस्थितिकी तंत्र का ही एक प्रमुख भाग है और इसके अंतर्गत वनस्पति एवं जीवों के समस्त क्रियाशील समूह शामिल किए जाते हैं और किसी प्रदेश की विशेष जलवायु, मिट्टी आदि कारकों से सामंजस्य स्थापित करके जटिल जैव समुदाय विकसित होती है और वही बायोम कहलाता है। सबसे अधिक स्थिर पारिस्थितिकी तंत्र कौन सा है? तो ये हो जाएगा महासागर। Option A is the right option. यदि हम बात करें पारितंत्र की तो इसमें आते हैं दो प्रकार का, प्राकृतिक और मानव निर्मित पारितंत्र। और प्राकृतिक पारितंत्र में भी आते हैं दो प्रकार के, स्थलीय और जलीय। स्थल में कौन आते हैं? वन, घास के मैदान, मरुस्थल तथा टुंड्रा। जल में आता है स्वच्छ जल पारिस्थितिकी तंत्र और सागरीय जल पारितंत्र। वन में भी तीन आते हैं, तीन प्रकार के वन कौन से? उष्णकटिबंधीय वर्षा वन, शीतोष्ण पतझड़ वन, टाइगर या शंकुधारी वन। किस प्रकार के पर्यावरण में जैव द्रव्यमान का वार्षिक उत्पादन न्यूनतम होता है? तो ये होता है गहरे सागर में। जैव द्रव्यमान के उत्पादन की दृष्टि से उष्णकटिबंधीय वर्षा वन प्रथम स्थान पर आते हैं। इनमें जैव द्रव्यमान उत्पादन का लगभग कितना 2200 वर्ग मीटर पर ईयर होता है।
नेक्स्ट है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। विश्व की सर्वाधिक प्रवाल भित्तियाँ ये उष्णकटिबंधीय सागर तलों में मिलती हैं, बिल्कुल सही है। विश्व की एक तिहाई से अधिक प्रवाल भित्तियाँ ऑस्ट्रेलिया, इंडोनेशिया, फिलीपींस के राज्य क्षेत्रों में मिलती हैं, दूसरा भी सही है। तीसरा कहता है कि उष्णकटिबंधीय वर्षा वर्षा वनों की अपेक्षा प्रवाल भित्तियाँ कहीं अधिक संख्या में जंतु संघों का परपोषण करती हैं। इसका तीनों सही है, तो इसका तीनों सही है, इसलिए इसमें हो जाएगा option D one two and three. यदि बात करें प्रवाल भित्तियाँ की तो ये मुख्य रूप से उष्णकटिबंधीय महासागरों में पाई जाती हैं। इनको जीवित रहने के लिए टेम्परेचर कितना चाहिए? Twenty two twenty one degree Celsius. विश्व की विशालतम बैरियर रीफ कहाँ पाई जाती है? तो ये पाई जाती है ऑस्ट्रेलिया में और ऑस्ट्रेलिया के पूर्व ऑस्ट्रेलियाई तट पर। निम्नलिखित में से कौन सा प्रवाल भित्ति द्वीप नहीं है? तो ग्रेट बैरियर रीफ में तो पाई जाती है, रेनबो रीफ फिजी में भी पाई जाती है, स्वराज द्वीप भारत में भी पाई जाती है, लेकिन जो क्यूशु द्वीप, जापान का क्यूशु द्वीप है, ये यहाँ पे प्रवाल भित्ति यानी कि कोरल रीफ नहीं पाई जाती है। निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में प्रवाल भित्ति नहीं पाई जाती है? तो ये कैम्बो की खाड़ी में नहीं पाई जाती है, मन्नार की खाड़ी, कच्छ की खाड़ी तथा लक्षद्वीप और मिनिकॉय में भी प्रवाल भित्तियाँ पाई जाती हैं। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन प्रवाल विरंजन में सर्वाधिक महत्वपूर्ण कारक है? तो यह है ग्लोबल वार्मिंग, मतलब कि वैश्विक ऊष्मन। नेक्स्ट है, सूर्याभिताप जैवमंडल पारिस्थितिकी तंत्र के लिए सबसे महत्वपूर्ण ऊर्जा स्रोत है। कथन बिल्कुल सही है। कारण यह है कि जो सौर विकिरण होते हैं ये हरे पौधों द्वारा भोजन तथा रासायनिक ऊर्जा में परिवर्तित हो जाता है, तो इसका कारण भी सही है और कारण कथन की व्याख्या भी कर रहा है, तो इसलिए इसमें हो जाएगा ऑप्शन ए। जीवमंडल या फिर पारिस्थितिकी तंत्र में ऊर्जा का प्रधान स्रोत क्या होता है? ये होता है सूर्य। और पारिस्थितिकी तंत्र में सौर ऊर्जा का निवेश यानी कि इनपुट होता है और जो हरे पौधे होते हैं ये अपनी पत्तियों में स्थित क्लोरोफिल के माध्यम से सौर ऊर्जा ग्रहण करके प्रकाश संश्लेषण विधि से आहार ऊर्जा में परिवर्तित कर देते हैं। निम्नलिखित प्राकृतिक प्रदेशों में से किसे बड़े शिकारों की भूमि के नाम से जाना जाता है? तो इसमें हो जाएगा ट्रॉपिकल सवाना रीजन, मतलब कि उष्णकटिबंधीय savanna Pradesh. Option D is the right option. Savanna biome में आर्द्र उष्णकटिबंधीय जलवायु पाई जाती है और यह पार्कलैंड भूमि होती है। सवाना प्रदेश मुख्यतः अफ्रीका महाद्वीप के विशाल क्षेत्र से है और इसके अलावा यह दक्षिणी अमेरिका व उत्तरी ऑस्ट्रेलिया में भी अवस्थित है। जो सवाना बायोम होते हैं इनमें पेड़ पौधों और जंतुओं में सूखे को सहन करने की क्षमता होती है और इस प्रदेश के वृक्षों में अधिक विविधता नहीं पाई जाती है। इस बायोम में हाथी, दरियाई घोड़े, जंगली भैंस, हिरण, चीता, शेर, तेंदुआ, गीदड़, घड़ियाल, एमू, शुतुरमुर्ग आदि विविध जीव जंतु भी पाए जाते हैं और इसलिए इस क्षेत्र को बड़े शिकारों की भूमि यानी कि अफ्रीकन सफारी के नाम से जाना जाता है।
नेक्स्ट है, निम्नलिखित वनों में से कौन सा जंगल पृथ्वी ग्रह के फेफड़ों के रूप में जाना जाता है? तो ये हो जाएगा अमेजन के वर्षा वन। जैविक समुदायों के अंतर्गत कुछ जातियां बड़ी संख्या में अन्य जातियों की समुदाय में बने रहने की क्षमता को निर्धारित करने में महत्वपूर्ण होती हैं। कौन सी जातियां हैं? तो ये इन्हें कहते हैं हम कीस्टोन प्रजातियां। Option A is the right option. पारिस्थितिकी तंत्र में एक टिकाऊ जैव समूह क्या कहलाता है? तो ये कहलाता है क्लाइमेक्स, मतलब कि चरम अवस्था। पारिस्थितिकी तंत्र में टिकाऊ जैव समूह को चरम अवस्था कहा जाता है। जब किसी आवास में वनस्पति समुदाय परिवर्तन की विभिन्न अवस्थाओं से गुजरने के बाद स्थिर दशा को प्राप्त हो जाता है तो क्रमक पूर्ण हो जाता है और इस दशा में पादपों का सर्वाधिक विकास होता है। तो यह क्या कहलाती है? ये कहलाती है चरम अवस्था। नेक्स्ट है हेकिस्टोथर्म पौधे हैं जो कि उगते हैं कहाँ पे? तो ये बहुत कम ताप पर उगते हैं, वेरी लो टेम्परेचर पर। और ये मुख्यतः आर्कटिक अंटार्कटिक क्षेत्रों में पाए जाते हैं और ये पौधे बहुत कम ताप पर उगते हैं, वह लंबे समय तक अंधेरे में रह सकते हैं। नेक्स्ट है वह विदेशज अप्रतरण जिसने भारत को मिलाकर विश्व के पांच देशों में खेती, पशु और मानव को प्रभावित किया तथा इतना खतरनाक हो गया कि भारत में हाल ही में उसके प्रबंधन पर एक अंतर्राष्ट्रीय कॉन्फ्रेंस बुलानी पड़ी, तो वो जाना जाता है उसे पार्थेनियम के नाम से जाना जाता है। तो इसका हो जाएगा ऑप्शन सी। समुद्री खरपतवार निम्नलिखित में से किसका महत्वपूर्ण स्रोत है? तो ये आयोडीन का एक महत्वपूर्ण स्रोत है। यदि आप हिमालय से होकर यात्रा करते हैं तो आपको वहाँ निम्नलिखित में से किस पादप या पादपों के प्राकृतिक रूप से उगते हुए देखने की संभावना है? तो वहाँ मिलेगा ओक और बुरुश, चंदन तो नहीं मिलेगा। इसमें वन एंड टू मतलब option A is the right option. यदि बात करें चंदन के वृक्ष की तो ये दक्षिण भारत में पाए जाते हैं, कर्नाटक और तमिलनाडु रीजन में। भारत सरकार सी बकथोर्न की खेती को प्रोत्साहित कर रही है। इस पादप का महत्व क्या है? तो यह मृदा क्षरण के नियंत्रण में सहायक है और मरुस्थलीकरण को रोकता है। यह बायोडीजल का समृद्ध स्रोत है नहीं। इसमें पोषकी मान होता है और यह उच्च तुंगता वाले ठंडे क्षेत्रों में जीवित रहने के लिए भली भांति अनुकूलित होता है। तो इसका पहला एंड तीसरा करेक्ट होगा। चौथा इसकी इमारती लकड़ी का उच्च वाणिज्यिक मूल्य है, इसका चौथा भी गलत है। इसमें पहला एंड तीसरा सही है, इसलिए इसमें हो जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट है निम्नलिखित में से कौन सा जैविक मूल मतलब कि ऑर्गेनिक ओरिजिन का है? तो ये हो जाएगा कोरल मतलब कि मूंगा। नेक्स्ट है निम्न में से एक मद समूह में सिर्फ जैव निम्नीकरण मदें हैं, कौन कौन से? तो इसमें हो जाएगा wood, grass and leather, option B is the right option. Next है निम्नलिखित में से कौन सी फसल न्यूनतम जल दक्ष यानी कि लीस्ट वाटर एफिशिएंट फसल है? तो यह है गन्ना। लाइकेन जो एक नग्न चट्टान पर भी पारिस्थितिकी अनुक्रम को प्रारंभ करने में सक्षम होता है, वास्तव में किनके सहजीवी सहचर्य होते हैं? तो ये होते हैं शैवाल और कवक के।
निम्नलिखित समूहों में से किनमें ऐसी जातियां होती हैं जो अन्य जीवों के साथ सहजीवी संबंध बना सकती हैं? तो इसमें हो जाएगा नाइडेरियाई, कवक और आदि जंतु यानी कि प्रोटोजोआ। तो इसमें हो जाएंगे तीनों, both one two and three. Next है, निम्नलिखित में से कौन अधिकतम कुशलतापूर्वक सौर ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में परिवर्तित करता है? तो ये करता है chlorella. Option A is the right option. Next है, दो भिन्न समुदायों के बीच का संक्रांति क्षेत्र क्या कहलाता है? तो ये कहलाता है इकोटोन। नेक्स्ट है, यूनेस्को के द्वारा मैन एंड बायोस्फीयर प्रोग्राम की शुरुआत कब की गई थी? तो ये की जाती है 1971 में। जीवमंडल आरक्षित परिरक्षण क्षेत्र हैं, तो ये आनुवंशिक भिन्नता के क्षेत्र हैं। मानस जैव आरक्षित क्षेत्र बायोस्फीयर रिजर्व ये भारत के किस राज्य में स्थित है? तो ये है असम में मिलेगा मानव मानस जैव आरक्षित क्षेत्र। निम्नलिखित में से कौन सा एक कथन जैवमंडल रिजर्व के संबंध में सही नहीं है? ये जैव विविधता के संरक्षण हेतु सुरक्षित है, बिल्कुल करेक्ट है। प्रत्येक जैवमंडल रिजर्व के तीन जोन हैं, दूसरा भी सही है। विश्व भर में जैवमंडल रिजर्व के जाल हैं, बिल्कुल सही है। चौथा कहता है कि ये आईयूसीएन यानी कि प्रकृति और प्राकृतिक संसाधनों के संरक्षण हेतु अंतर्राष्ट्रीय संघ द्वारा प्रथम बार शुरू किए गए थे, तो इसका चौथा सही नहीं है, इसलिए इसमें हो जाएगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट है, सूची एक को सूची दो से सुमेलित करना है। प्रमुख बायोस्फीयर रिजर्व है। सिमलीपाल कहाँ पे है? ये है उड़ीसा में। दिहांग दिबांग ये है अरुणाचल प्रदेश में। नोकरेक कहाँ है? ये है मेघालय में। तथा कोल्ड डेजर्ट ये है हिमाचल प्रदेश में। तो इसका हो जाएगा four three five one, option D is the right option. Bharat में जैव भौगोलिक मंडलों की कुल संख्या कितनी है? तो ये है दस। तो भारत में जैव भौगोलिक मंडलों की कुल संख्या कितनी है? ये है टेन। और ये आरओ के मेंस में पूछा गया था क्वेश्चन। भारत के निम्नलिखित जैव मंडल रिजर्व में से कौन गारो पहाड़ियों में फैला है? तो ये हो जाएगा नोकरेक, जो कि मेघालय में है, क्योंकि गारो पहाड़ियाँ कहाँ हैं? ये भी मेघालय में है। नेक्स्ट है, जंगल महल कहलाने वाले क्षेत्र कहाँ स्थित है? तो ये है पश्चिम बंगाल में। निम्नलिखित में से कौन एक यूनेस्को द्वारा प्रमाणित क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत की बृहत्तम जैवमंडलीय निधि है? तो ये हो जाएगी मन्नार की खाड़ी, कहाँ पे है? तमिलनाडु में। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा एक पारितंत्र यानी कि इकोसिस्टम शब्द का सर्वोत्कृष्ट वर्णन है? तो पारितंत्र क्या होता है? जीवों यानी कि ऑर्गेनिज्म का समुदाय और साथ ही वह पर्यावरण जिसमें वे रहते हैं, ये कहलाता है इकोसिस्टम यानी कि पारितंत्र। और यदि हम बात करें पारिस्थितिकी तंत्र यानी कि इकोसिस्टम की, तो इसका सर्वप्रथम प्रयोग एजी टैंसले के द्वारा 1935 में किया गया था। इसके अनुसार जीवमंडल के सभी संगठकों के समूह जैविक और अजैविक जो कि पारस्परिक क्रियाओं में सम्मिलित होते हैं, ये पारिस्थितिकी तंत्र कहलाते हैं। ये दोनों एक दूसरे पर प्रभाव भी डालते हैं और समुदायों के जीवों की रचना, कार्य व उनके वातावरण के पारस्परिक संबंध को पारितंत्र कहते हैं। अपने ही वातावरण में एक जैव समुदाय जैसे कि तालाब, वन, महासागर, एक जलजीवशाला को क्या कहा जाता है? तो इसे कहते हैं हम पारिस्थितिकी तंत्र। इसका सर्वप्रथम प्रयोग 1935 में एजी टैंसले के द्वारा किया गया था।
नेक्स्ट है ecology. Ecology takes into account of पारिस्थितिकी क्या होती है? तो यह जीव तथा उनके पर्यावरण के बीच के संबंध का कारण। और यदि बात करें हम पारिस्थितिकी की, तो पारिस्थितिकी शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम जर्मन जीवविज्ञानी अर्नेस्ट हैकल के द्वारा 1869 में किया गया था। पारिस्थितिकी निम्नलिखित में से किसके बीच पारिस्थितिकी संबंधों का अध्ययन है? तो यह है जीव तथा वातावरण के बीच। ये क्वेश्चन भी आया है आर ओ 2014 में। पारिस्थितिकी विज्ञान में किसका अध्ययन होता है? तो ये होता है वातावरण, इन्वायरमेंट का। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन पारिस्थितिकी तंत्र के संबंध में सही नहीं है? यह अजैविक एवं जैविक दोनों घटकों से युक्त होता है, बिल्कुल करेक्ट है। इसकी अपनी स्वयं की उत्पादकता होती है, बिल्कुल सही है। यह एक बंद तंत्र होता है, तो ये गलत है क्योंकि जो पारिस्थितिकी तंत्र होता है ये खुला तंत्र होता है, तो इसका हो जाएगा ऑप्शन सी जो कि सही नहीं है। और जो पारिस्थितिकी तंत्र होते हैं ये प्राकृतिक संसाधन तंत्र होता है, तो इसका A B and D correct है, सी करेक्ट नहीं है। नेक्स्ट है पारिस्थितिकी संक्रमण अवधारणा का सर्वप्रथम प्रयोग किया गया था किसके द्वारा? तो ये किया गया था बेनेट के द्वारा। और ये क्वेश्चन भी आया है पीसीएस 2020 में। कब किया गया था? 1976 में। निम्न में से किसने सर्वप्रथम गहन पारिस्थितिकी यानी कि डीप इकोलॉजी शब्द का प्रयोग किया है? तो ये किया गया है, तो ये किया गया है अर्नीज नीस के द्वारा। कब किया गया था? 1973 में डीप इकोलॉजी शब्द का पहली बार प्रयोग किया गया था। मोनोक्लाइमेक्स मतलब कि एकल चरम सिद्धांत का प्रतिपादन किसके द्वारा किया गया था? तो ये किया गया था एफ ई क्लेमेंट्स के द्वारा। नेक्स्ट है पारिस्थितिकी पद छाप के माप की इकाई क्या है? तो ये हो जाएगी भूमंडलीय हेक्टेयर, ग्लोबल हेक्टेयर। नेक्स्ट है पारिस्थितिकी स्थायी मितव्ययिता है, यह किस आंदोलन का नारा था? तो ये था चिपको आंदोलन से संबंधित। निम्नलिखित में से कौन कृत्रिम पारिस्थितिकी तंत्र है? तो इसमें जो धान का खेत है ये कृत्रिम है, बाकी वन, झीलें तथा घास के मैदान ये सभी प्राकृतिक पारिस्थितिकी तंत्र हैं। नेक्स्ट है कथन और कारण है। कथन कहता है कि प्राकृतिक वनस्पति जलवायु का सही सूचकांक है, बिल्कुल सही है। कारण यह है कि जो जलप्रिय पौधे होते हैं ये आर्द्र जलवायु में पाए जाते हैं, तो इसका कारण सही है, कथन भी सही है, लेकिन कारण कथन की व्याख्या नहीं है। नेक्स्ट है निम्नलिखित में से कौन एक पारिस्थितिकी तंत्र की जैव विविधता की बढ़ोतरी के लिए उत्तरदायी नहीं है? पारिस्थितिकी तंत्र की उत्पादकता तो है, मध्य व्यवधान भी है और पारिस्थितिकी तंत्र की आयु भी है, लेकिन पोषण स्तरों की कम संख्या यही नहीं है, तो इसका हो जाएगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट है पारिस्थितिकी तंत्र के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। जो स्वपोषी होते हैं, स्वपोषी स्तर पर उत्पादन को प्राथमिक उत्पादकता कहा जाता है, करेक्ट है। द्वितीयक उत्पादकता का संदर्भ परपोषी यानी कि विषम पोषण स्तर के उत्पादन से है, तो इसका दूसरा भी सही है, तो इसलिए इसमें हो जाएगा ऑप्शन सी। और ये क्वेश्चन आर ओ के 2017 में पूछा भी गया है।
नेक्स्ट है, कथन कहता है कि पारिस्थितिकी तंत्र के विविध अवयव आपस में एक दूसरे पर निर्भर नहीं होते हैं, तो कथन तो गलत हो गया। कारण ये कहता है कि मानव क्रियाओं से वातावरण प्रभावित होता है, कारण बिल्कुल सही है। निम्नलिखित में से कौन सा पारिस्थितिकी तंत्र के लिए सत्य है? हो जाएगा दोनों, ऊर्जा का प्रवाह एवं खनिजों का चक्रण, तो ये है पारिस्थितिकी तंत्र के बारे में सत्य, इसका हो जाएगा ऑप्शन ए। तो यदि बात करें ऊर्जा का प्रवाह एवं खनिजों का चक्रण दोनों ही पारिस्थितिकी तंत्र के लिए सही है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस कार्य से पारिस्थितिकी संतुलन बिगड़ता है? तो यह होता है लकड़ी के काटने से। नेक्स्ट है, बायोनॉमिक्स के बारे में कौन सा कथन सही है? इसका शाब्दिक अर्थ होता है जीवन का प्रबंध, नहीं गलत है ये। दूसरा कहता है कि यह पारिस्थितिकी का पर्याय है, करेक्ट है। यह पारिस यह प्राकृतिक तंत्रों के मूल्य पर जोर देता है जो मानव तंत्रों को प्रभावित करते हैं। तीसरा सही है, इसका पहला गलत है, तो इसलिए इसमें हो जाएगा पहला गलत है, मतलब option C two and three is the right option. और यदि बात करें बायोनॉमिक्स की तो इसका अर्थ जीवन का प्रबंध नहीं, इसका अर्थ होता है जीवन के लिए नियम। निम्नांकित में कौन एक सर्वाधिक भंगुर पारिस्थितिकी तंत्र है जो वैश्विक तापन द्वारा सबसे पहले प्रभावित होगा? तो इसमें हो जाएगा आर्कटिक एवं ग्रीनलैंड हिम चादर, ice sheet, option A is the right option. Next बात करेंगे कार्बन फुटप्रिंट शब्द से क्या अभिप्राय है? तो कार्बन फुटप्रिंट होता क्या है? तो जो हमारे डेली, मतलब कि जो हमारे डेली के क्रियाकलाप से उत्पन्न ग्रीन हाउस गैसों की मात्रा होती है वही कहलाती है कार्बन फुटप्रिंट। तो इसका हो जाएगा ऑप्शन डी। निम्नलिखित में से कौन सा एक पारिस्थितिकी तंत्र पृथ्वी के सर्वाधिक क्षेत्र पर फैला हुआ है? तो ये हो जाएगा सी, मतलब कि समुद्रिक पारिस्थितिकी तंत्र। तो समुद्री पारिस्थितिकी तंत्र ये पृथ्वी के सबसे ज़्यादा भाग पर फैला है। और पृथ्वी की बात करें तो ये जल और दल, यदि पृथ्वी की बात करें तो यह दो भागों में डिवाइडेड है, जल और थल। और यहाँ पे जो जल है, यदि जल की मात्रा कितनी है तो ये है 71% भाग पर जल है, ये भी याद रखिएगा, पूछा जा सकता है। और 29% भाग पर थल है। पृथ्वी पर सर्वाधिक वृहद पारिस्थितिकी तंत्र कौन सा है? तो इसमें हो जाएगा जो बायोस्फीयर होता है, मतलब कि जैवमंडल, और ये आर ओ के 2017 के एग्जाम में पूछा भी गया है। तो पारिस्थितिकी तंत्र का सबसे वृहद तंत्र कौन है? ये है जैवमंडल, यानी कि क्या, बायोस्फीयर रिजर्व। जलमंडल ये पारिस्थितिकी तंत्र का एक जलीय पारिस्थितिकी क्षेत्र तक सीमित रहता है और स्थलमंडल एक स्थलीय पारिस्थितिकी क्षेत्र तक सीमित रहता है। लेकिन यदि हम बात करें बायोस्फीयर की तो वो सबसे वृहद पारिस्थितिकी तंत्र है। और यदि बात करें बायोम यानी कि जीवोम पारिस्थितिकी तंत्र की, तो यह एक इकाई के रूप में एक निश्चित क्षेत्र में रहता है, तो इसलिए सबसे वृहद कौन होगा? बायोस्फीयर। नेक्स्ट है पारिस्थितिकी निकेत। पारिस्थितिकी निकेत की संकल्पना किसने दी थी? तो ये दी गई थी ग्रीनेल्स के द्वारा, तो इसका हो जाएगा ऑप्शन ए। ईपी ओडम ने इन्होंने दी थी गहन पारिस्थितिकी तंत्र की।
नेक्स्ट बात करेंगे किसी जीव का पारिस्थितिकी निकेत किससे संबंधित होता है? तो ये संबंधित होता है जीव के विशिष्ट प्राकृतिक वास से, तो इसका हो जाएगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट है निम्नलिखित में से कौन सा एक पद केवल जीव द्वारा ग्रहण किए गए दिक स्थान का ही नहीं बल्कि जीवों के समुदाय में उनकी कार्यात्मक भूमिका का भी वर्णन करता है? तो इसका हो जाएगा पारिस्थितिकी निकेत, मतलब ऑप्शन बी पारिस्थितिकी कर्मता या पारिस्थितिकी निकेत। नेक्स्ट है पारिस्थितिकी तंत्र के जैविक घटकों में कौन-कौन से घटक आते हैं? तो इसमें आते हैं जो हरे पौधे होते हैं ये जैविक घटक में आते हैं। निम्नलिखित में से पारिस्थितिकी तंत्र का कौन सा एक जीवी घटक नहीं है? तो वनस्पति, जीवाणु तथा जानवर तो है, लेकिन वायु, वायु ये पारिस्थितिकी तंत्र का जीवी घटक नहीं है। निम्नलिखित में से कौन एक स्थलीय पारिस्थितिकी तंत्र का उपभाग नहीं है, स्थलीय पारिस्थितिकी तंत्र का नहीं है? तो इसका हो जाएगा ऑप्शन बी सागरी, क्योंकि ये जलीय पारितंत्र का भाग है। नेक्स्ट बात करेंगे उष्णकटिबंधीय पतझड़ी वन बायोम के क्षेत्र में निम्नलिखित में से क्या नहीं आता है? उत्तरी अमेरिका मुख्यतः दक्षिणी पश्चिमी अमेरिका नहीं आते हैं, तो इसका हो जाएगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट बात करेंगे निम्नलिखित में से किस पारिस्थितिकी तंत्र में पौधों का जैविक पदार्थ अधिकतम होता है? जैविक की बात कर रहा है मतलब कि बायोटिक की, तो इसमें हो जाएगा उष्णकटिबंधीय वर्षा वनों में, option B is the right option. और ये भूमध्य रेखा के उत्तर एवं दक्षिण में लगभग टेन डिग्री अक्षांश के भीतर पाए जाते हैं। मेनली कहाँ पे? Asia, Australia, Africa, South America, मध्य अमेरिका तथा मैक्सिको और प्रशांत द्वीप पर पाए जाते हैं। और धरती पर पाए जाने वाले सभी पशुओं और प्रजातियों की आधी संख्या इन वर्षा वनों में रहती है और इन वनों में पौधों का जैविक पदार्थ अधिकतम होता है उष्णकटिबंधीय वर्षा वनों में। नेक्स्ट है भारत के निम्नलिखित पारिस्थितिकी क्षेत्रों में निम्नलिखित में से कौन सा एक सही नहीं है? तो दक्षिण पश्चिमी घाट में आर्द्र वन पाए जाते हैं, करेक्ट है। तराई के दुआर क्षेत्र में चौड़ी पत्ती वाले वन पाए जाते हैं। कच्छ के रन में घास के प्रदेश पाए जाते हैं। लेकिन पूर्वी दक्कन क्षेत्र में आर्द्र वन नहीं, यहाँ पे शुष्क सदाबहार वन पाए जाते हैं। तो पूर्वी जो दक्कन एरिया है यहाँ पे शुष्क सदाबहार वन पाए जाते हैं, तो इसका हो जाएगा ऑप्शन डी जो कि सही सुमेलित नहीं है। नेक्स्ट है वन सर्वेक्षण रिपोर्ट 2021 के अनुसार क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत में निम्नलिखित में से किस राज्य में सबसे ज़्यादा वनावरण है? तो ये है एमपी में सबसे ज़्यादा वनावरण। भारत के उपयुक्त पारिस्थितिकी संतुलन बनाए रखने के लिए वनाच्छादन हेतु न्यूनतम संस्तुति भूमि कितनी होनी चाहिए? तो ये होनी चाहिए थर्टी थ्री परसेंट। नेक्स्ट है India state of forest report 2017 के अनुसार देश के कुल भौगोलिक क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत वनाच्छादित है? तो ये हो जाएगा twenty one point five four। लेकिन यदि हम बात करें I S F R twenty twenty one की तो ये हो जाएगा कितना? भारत का twenty one point seven one percent वनाच्छादित है। और यदि हम सर्वाधिक वन वनावरण प्रतिशत में बात करें तो इसमें हो जाएगा टॉप पर मिजोरम, अरुणाचल प्रदेश एंड मेघालय। नेक्स्ट है मैदानों में पर्यावरण संतुलन को बनाए रखने के लिए न्यूनतम जंगली क्षेत्र कितना चाहिए होता है? तो ये चाहिए होता है ट्वेंटी फाइव परसेंट।
नेक्स्ट है, निम्नलिखित भारत के राज्यों में से कौन सा राज्य सर्वाधिक वनाच्छादित है? तो हो जाएगा मिजोरम। नेक्स्ट है, भारत के निम्नलिखित में से कौन सा नगर वृक्षारोपण में विशिष्टता रखता है? तो हो जाएगा वालपराई, ऑप्शन डी। और ये क्वेश्चन आया है आरओ के मेंस में 2013 में। तो वालपराई या वालपराई कहाँ पे है? ये तमिलनाडु के कोयम्बटूर जिले में है। नेक्स्ट है, कथन दिया है कि सारे प्रयासों के बावजूद हमारे वन्य जीवन संसाधन में बड़ी तेजी से कमी आ रही है। बिल्कुल करेक्ट है। कारण ये कहता है कि व्यावसायिक स्वार्थ इसके लिए पूरी तरह से जिम्मेदार है। इसका कारण भी सही है और कारण कथन की व्याख्या भी कर रहा है। नेक्स्ट है, यद्यपि भारत की मानव जनसंख्या तीव्र गति से बढ़ रही है किंतु पक्षी जनसंख्या तेजी से घट रही है। क्यों? क्योंकि शिकारियों की संख्या में असाधारण वृद्धि हुई है। नहीं। जैविक कीटनाशक तथा जैविक उर्वरक का बड़े पैमाने पर प्रयोग हो रहा है, ये भी रीजन सही नहीं है। पक्षियों के वास स्थल में बड़े पैमाने पर कटौती हो रही है, बिल्कुल करेक्ट है, सबसे बड़ा रीजन तो यही है। नेक्स्ट है कि कीटनाशक, रासायनिक उर्वरकों तथा मच्छरों को भगाने वाली दवाओं का भी बड़े पैमाने पर उपयोग हो रहा है, तो इसका तीसरा और चौथा बिल्कुल करेक्ट है, तो इसलिए इसमें हो जाएगा कौन सा ऑप्शन सी। नेक्स्ट है, राष्ट्रीय वन नीति को कब शुरू किया गया था? तो ये किया गया था 1988 में। नेक्स्ट है, ये बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, यूपी के आरओ में पूछा भी गया है ये। तो उत्तर प्रदेश वन महोत्सव सप्ताह कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है 1 से 7 जुलाई को। और यदि इसकी शुरुआत की बात करें तो इसकी शुरुआत 1950 में डॉक्टर के एम मुंशी, जो कि तत्कालीन खाद्य एवं कृषि मंत्री थे, उनके द्वारा इसकी शुरुआत होती है 1 से 7 जुलाई के बीच में वन महोत्सव यूपी में मनाया जाता है, सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है, याद रखिएगा। नेक्स्ट बात करेंगे, एक पारिस्थितिकी तंत्र के लिए प्रेरक बल क्या होता है? तो इसमें हो जाएगा सौर ऊर्जा। जो सोलर एनर्जी होती है ये पारिस्थितिकी तंत्र के लिए प्रेरक बल होती है, डिवाइनिंग फोर्स होती है। तो जो सौर ऊर्जा होती है ये पारिस्थितिकी तंत्र के लिए एक ड्राइविंग फोर्स होती है। तो एक पारिस्थितिकी तंत्र का सर्वाधिक महत्वपूर्ण घटक कौन होता है? ये होता है सौर ऊर्जा। क्यों? क्योंकि जो हरे पौधे होते हैं ये प्रकाश के द्वारा ही तो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया करते हैं। सौर ऊर्जा पृथ्वी के पारिस्थितिकी तंत्र की ऊर्जा का, जो पृथ्वी का पारिस्थितिकी तंत्र है, इनकी ऊर्जा का एकमात्र स्रोत कौन है? ये है सोलर एनर्जी। नेक्स्ट बात करेंगे, पारितंत्र उत्पादकता के संदर्भ में समुद्री उत्प्रवाह यानी कि अपवेलिंग क्षेत्र इसलिए महत्वपूर्ण होता है क्योंकि ये निम्नलिखित माध्यम से समुद्री उत्पादकता बढ़ाते हैं। किसके माध्यम से समुद्री उत्पादकता बढ़ाते हैं ये पूछा है। तो ये बढ़ाते हैं जो पोषक तत्व होते हैं, पोषकों को सतह पर लाके उनकी उत्पादकता बढ़ाते हैं। तो इसका हो जाएगा only two, option B is the right option. Next है, पारितंत्र की घटती उत्पादकता यानी कि डिक्रीजिंग प्रोडक्टिविटी ऑफ इकोसिस्टम के क्रम में उनका निम्नलिखित में से कौन सा अनुक्रम सही है? घटती बताना है, यानी कि सबसे ज़्यादा कहाँ होती है और सबसे कम। ये पारितंत्र की घटती उत्पादकता है तो सबसे ज़्यादा कहाँ होती है? मैंग्रोव में होती है, घास स्थलों, then झील एंड then महासागरों में। ये क्वेश्चन आर ओ के 2021 तथा I S pre में भी पूछा गया है। तो इसमें हो जाएगा पारितंत्र की घटती उत्पादकता मैंग्रोव में सबसे ज़्यादा होती है एंड then घास स्थल में, झीलों में एंड then महासागरों में।
नेक्स्ट है मिलेनियम इकोसिस्टम असेसमेंट पारिस्थितिकी तंत्र की सेवाओं के निम्नलिखित प्रमुख वर्गों का वर्णन करता है। व्यवस्था, समर्थन, नियंत्रण, संरक्षण और सांस्कृतिक। निम्नलिखित में से कौन सी एक समर्थन सेवा है? तो इसमें हो जाएगा क्या? पोषक चक्रण और फसल परागण। तो इसका हो जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट है निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कार्बन निषेचन यानी कि कार्बन फर्टिलाइजर को सर्वोत्तम वर्णित करता है? तो इसमें क्या होता है, इसमें वायुमंडल में जो कार्बन डाइऑक्साइड होती है इसकी बढ़ी हुई सांद्रता के कारण बढ़ी हुई पादप वृद्धि होती है। तो इसका हो जाएगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट है खाद मिट्टी यानी कि ह्यूमस में किसके तत्वों की सबसे ज़्यादा प्रतिशतता में मात्रा अधिक होती है? तो जो ह्यूमस होता है इसमें किस तत्व की प्रतिशतता सबसे ज़्यादा होगी? तो इसमें होता है कार्बन की। तो यदि ह्यूमस की बात करें तो इसमें सबसे ज़्यादा पाया जाता है कार्बन। ह्यूमस में कार्बन कितना हो? सिक्सटी परसेंट। ये भी याद रखिएगा। सेकंड पे कौन है? तो सेकंड पे होता है नाइट्रोजन सिक्स परसेंट। और इसमें लिम्नो प्रोटीन्स और अकार्बनिक लवण जैसे कि फास्फेट और पोटास भी पाए जाते हैं। ह्यूमस, ह्यूमस कार्य क्या करता है? तो ह्यूमस जो होता है ये पौधे की वृद्धि और विकास में सहायक होता है और जो अपघटक होते हैं ये ह्यूमस के निर्माण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं।